Hello everyone, welcome to Kalyug Pathshala. So आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की एक और वीडियो। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारी ये सीरीज़ चल रही है YOUTH COMPETITION से। I hope आपको ये सीरीज़ अच्छी लग रही होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, अजंता के भित्ति चित्रों से पहले किस गुफा में भित्ति चित्रण हुआ है? आपको बताना है कि अजंता के जो भित्ति चित्र हैं उनसे पहले किस गुफा में भित्ति चित्रण हुआ है? बाघ की गुफा में, जोगीमारा की गुफा में, सिंघनपुर की या फिर एलिफेंटा की। तो हम, अगर हम बात करें अजंता के भित्ति चित्रों से पहले जोगीमारा की गुफा में भित्ति चित्रण हुआ है। किसकी? जोगीमारा की जो गुफाएं हैं इसमें भित्ति चित्रण अजंता से पहले हुआ है। चलिए इसके बारे में थोड़ा देखेंगे अब। तो जोगीमारा गुफाओं की चित्रकारी अजंता की गुफा परंपरा की महत्वपूर्ण शुरुआत है। तो जोगीमारा गुफा की जो चित्रकारी है वो अजंता के जो चित्र है उनकी गुफा परंपरा की महत्वपूर्ण शुरुआत मानी जाती है। मतलब जोगीमारा गुफाओं की चित्रकारी अजंता से पहले हुई है। यहाँ के चित्र अजंता की आरंभिक गुफाओं के समान सुंदर हैं। जोगीमारा गुफा के जो चित्र हैं वो अजंता के जो आरंभिक गुफाओं के जो चित्र हैं उनके समान सुंदर हैं। इन चित्रों में अगर हम बात करें तो इन चित्रों में बौने जैसी आकृतियाँ सांची एवं भरूच से मिलती जुलती हैं। और यहाँ पर जो चित्र मिले हैं वो कैसे हैं? बौनों जैसी आकृतियाँ हैं जो सांची और भरूच के स्तूप से मिलती जुलती हैं। इसी कारण विंसेंट स्मिथ ने इसे किस टाइम का बताया है? प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व के पहले का माना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट अगर क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट है, बोधिसत्व पद्मपाणि का चित्र अजंता की किस गुफा में है? आपको बताना है जो बोधिसत्व पद्मपाणि का जो चित्र है वो अजंता की किस गुफा में है? गुफा संख्या 16 या फिर 1 या फिर 10 या फिर 17। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा गुफा संख्या 1 में। ठीक है, किसमें है? गुफा संख्या 1 में बोधिसत्व पद्मपाणि का चित्र जो है वो अंकित है। चलिए अब इसके बारे में जानते हैं थोड़ा। अजंता की पहली गुफा का निर्माण, आपको याद रखना है कि जो अजंता की पहली गुफा है इसका जो निर्माण है वो कब से कब तक माना जाता है? 500 से लेकर 625 ईस्वी में माना जाता है। ठीक है, तो आपको याद रखना है कि अजंता की पहली गुफा का निर्माण 500 ईस्वी से 625 ईस्वी में हुआ है। इस गुफा के अंदर अनेक चित्र मिले हैं जिसमें वज्रपाणि, शिवी जातक की कथा, पद्मपाणि बोधिसत्व, चालुक्य राजा पुलकेशन द्वितीय के दरबार में ईरानी राजदूत, श्रावस्ती का चमत्कार, ये सारे चित्र आपके किसमें है? गुफा संख्या जो अजंता की पहली गुफा है उसमें है। ठीक है, तो आपको याद रखना है वज्रपाणी ये चित्र, शिवी जातक की जो कथा है वो उसका चित्र, पदमपाड़ी बोधिसत्व का चित्र, चालुक्य राजा पुलकेशिन द्वितीय के दरबार में ईरानी राजदूत का चित्र और श्रावस्ती का चमत्कार और भी कई अन्य चित्र हैं जो अजंता की पहली गुफा से संबंधित हैं। ठीक है, तो आपको ये चीज़ याद रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट है अजंता गुफाओं की खोज कब हुई है। आपको बताना है कि जो अजंता की गुफाएं हैं इनकी खोज कब हुई है, 1850 में, 1819 में, 1908 में या फिर 1918 में। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा 1819 में। ठीक है, कब हुई है? 1819 में। चलिए, अजंता की इतनी महत्वपूर्ण कलाकृतियां लगभग 1000 वर्षों तक कला जगत की अनभिज्ञता का शिकार रहकर अचानक सन 1819 में ये क्या होती हैं, प्रकाश में आ जाती हैं। तो इनका कहने का मतलब ये है कि जो इनकी जो अजंता की कृतियाँ थीं यानी कला कलाकृतियाँ थीं लगभग 1000 वर्षों तक कला जगत की अनभिज्ञता का शिकार रही, मतलब इन्हें इन्हें खोजा ही नहीं गया था 1000 वर्षों तक। फिर 1819 में ये प्रकाश में आती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अजंता के चित्रों का विषय आधारित है। आपको बताना है कि अजंता के जो चित्र हैं उनका विषय किस पर आधारित है, हिंदू धर्म पर, बौद्ध धर्म पर, जैन धर्म पर और या फिर इस्लाम धर्म पर। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा बौद्ध धर्म। तो आप जानते ही हैं कि अजंता के चित्रों का विषय क्या है, बौद्ध धर्म है। चलिए, पदमपाणि बोधिसत्व कहाँ है? आपको बताना है कि जो पदमपाणि बोधिसत्व का चित्र है वो कहाँ पर है, अजंता गुफाओं में, बादामी गुफाओं में, एलोरा की गुफाओं में या फिर एलिफेंटा गुफाओं में। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, अजंता की गुफाओं में। और मैंने अभी आपको बताया था ये चित्र किस गुफा में है, गुफा संख्या 1 में है। कौन किस में है, गुफा संख्या 1 में। तो आपको याद रखना है कि ये अजंता की गुफा संख्या 1 में चित्रित है। ठीक है, चलिए, अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र राज्य में स्थित हैं। आपको याद रखना है कि अजंता की गुफाएं कहाँ पर है, महाराष्ट्र में स्थित है। और अजंता में अगर आपसे पूछा जाए कुल कितनी गुफाएं हैं तो कुल 29 गुफाएं हैं या फिर कहीं कहीं 30 भी मिलता है। ठीक है, तो कुल 30 गुफाएं भी हो सकता है। अजंता की पहली गुफा का जो निर्माण है वो 500 से 500 से 625 ईस्वी के मध्य हुआ था और यहाँ पर शिवी जातक की कथा, वज्रपाणि एवं पद्मपाणि बोधिसत्व के चित्र स्थित है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। 1844 में, कब? 1844 में सर्वप्रथम किस कलाकार ने अजंता के चित्रों की प्रतिलिपियां तैयार की थी? आपको बताना है कि 1844 में सबसे पहले जो अजंता के चित्रों की प्रतिलिपियां थी वह किसने तैयार की थी? रॉबर्ट गिल ने, अवनींद्रनाथ टैगोर ने, मुकुल डे ने या फिर पर्सी ब्राउन ने? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा रॉबर्ट गिल। किसने? रॉबर्ट गिल ने 1844 में सबसे पहले अजंता के चित्रों की प्रतिलिपियां तैयार की थी। चलिए, ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकारी व कुशल चित्रकार मेजर रॉबर्ट गिल द्वारा कब सर्वप्रथम 1844 में अजंता के चित्रों की प्रतिलिपियां तैयार की गई थी। तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि जो रॉबर्ट गिल थे, ठीक है, मेजर रॉबर्ट गिल, इनके द्वारा सबसे पहले सबसे पहले कब 1844 में अजंता के चित्रों की प्रतिलिपियां तैयार की गई थी। ठीक है, ये थे कौन? तो अगर हम इनकी बात करें तो ये, ये ईस्ट इंडिया कंपनी के क्या थे? अधिकारी थे और कुशल चित्रकार थे। ठीक है, तो यहाँ पर आपके कई सारी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं कि मेजर रॉबर्ट गिल, गिल थे कौन? तो ये एक अधिकारी थे और कुशल चित्रकार थे। किसके? ईस्ट इंडिया कंपनी के। इन्होंने सबसे पहले यानी सर्वप्रथम 1844 में अजंता के चित्रों की प्रतिलिपियां तैयार की थी। रॉबर्ट गिल द्वारा अजंता की प्रतिलिपियों को लंदन के क्रिस्टल पैलेस में सर्वप्रथम प्रदर्शित किया गया, किंतु दुर्भाग्यवश वर्ष अठारह सौ छियासठ में क्रिस्टल पैलेस में अग्नि दुर्घटना में उक्त प्रतिलिपियां नष्ट हो गईं। और क्या होता है जब ये प्रतिलिपियां वहाँ पर कहाँ पर लेकर जाते हैं, अजंता की प्रतिलिपियां रॉबर्ट गिल लंदन लेकर जाते हैं, तो वहाँ पर क्रिस्टल पैलेस में ये सर्वप्रथम प्र-, ये प्रदर्शित करते हैं अजंता की प्रतिलिपियां। किंतु क्या होता है, दुर्भाग्यवश अगर बात करी जाए तो अठारह सौ छियासठ में क्रिस्टल पैलेस में क्या हो जाती है, एक अग्नि दुर्घटना हो जाती है, वहाँ पर आग लग जाती है और जो प्रतिलिपियां हैं वो पूरी तरह से नष्ट हो जाती हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अजंता की किस गुफा में, आपको बताना है अजंता की ऐसी कौन सी गुफा है जिसमें मरणोन्मुखी राजकुमारी चित्रित की गई है। गुफा संख्या 17 में, गुफा संख्या 16 में, या फिर 9 में, या फिर गुफा संख्या 2 में। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा गुफा संख्या 16 में, यानी मरणोन्मुखी राजकुमारी जो है उनको गुफा संख्या 16 में चित्रित किया गया। तो 16वीं गुफा सभी गुफाओं के मध्य में स्थित है। ठीक है, क्या है, 16वीं गुफा जो है वो सभी गुफाओं के मध्य में स्थित है। यहाँ से सप्तकुंड नामक वह जल भी दिखाई देता है जो वाघोरा नदी का उद्गम है। और यहाँ पर सप्तकुंड नामक जो जल है वो भी दिखाई देता है जो कहाँ पर है, वाघोरा नदी का उद्गम माना जाता है। और इस गुफा में सबसे पहले उत्कृष्ट चित्र जो है वो मरणासन राजकुमारी का है। ठीक है, नाम से विख्यात है, जिसमें करुणा की पराकाष्ठा चित्र में एक कुलीन महिला ऊंचे आसन पर सिर लटकाए अर्ध खुले नेत्रों और शिथिल अंगों सहित अधलेटी है। और इस चित्र में दिखाई कैसी गई है, तो एक कुलीन महिला है जो उस ऊंचे आसन पर सिर लटकाए बैठी हुई है और अर्ध खुले नेत्र हैं उसके और शिथिल अंगों सहित अधलेटी है। ठीक है, तो ये हो गया सोलहवीं गुफा का जो आपका चित्र है मरणासन राजकुमारी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता की सर्वप्रथम बनी प्रतिलिपियां कहाँ प्रदर्शित हुई हैं? जहांगीर आर्ट गैलरी मुंबई में, भारत कला भवन वाराणसी में, क्रिस्टल पैलेस इंग्लैंड में, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा क्रिस्टल पैलेस इंग्लैंड में। यानी अजंता की सब सबसे पहली बनी प्रतिलिपियां हैं वो क्रिस्टल पैलेस इंग्लैंड में में प्रदर्शित हुई थी। ठीक है, चलिए इसके बारे में जानेंगे हम। तो 1844 में, सन 1844 में ईस्ट इंडिया कंपनी के निवेदन पर इंग्लैंड की जो सरकार है उसने एक कुशल चित्रकार मेजर रॉबर्ट गिल को कब अठारह ईस्वी में अजंता के चित्रों की अनुकृतियां बनाने के लिए भारत भेजा था। अजंता के चित्रों की इन अनुकृतियों को सिडी होम के क्रिस्टल पैलेस की प्रदर्शनी में प्रदर्शित किया गया था। तो आप जानते हैं कि 1844 में क्या होता है, जो ईस्ट इंडिया कंपनी है वो किसको भेजती है, मेजर रॉबर्ट गिल को भारत भेजती है। किसको? मेजर रॉबर्ट गिल जो है इनको भारत भेजती है। कौन? इंग्लैंड की जो सरकार है। ठीक है, चलिए फिर अठारह में ये अजंता के चित्रों की क्या बनाते हैं, अनुकृतियाँ बनाने के लिए भारत आ जाते हैं। और फिर उसके बाद जब ये अनुकृत अनुकृतियाँ बना लेते हैं तो सिटी होम का जो क्रिस्टल पैलेस है उसकी प्रदर्शनी में इन चित्रों को प्रदर्शित करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता के चित्रों की चित्रण विधि क्या है? आपको बतानी है कि जो अजंता के चित्र हैं उनकी चित्रण विधि क्या है। वॉश तकनीक है, तैल रंग है, पेस्टल रंग है या फिर फ्रेस्को तकनीक है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा, अगर अजंता की बात हो रही है तो फ्रेस्को तकनीक हो जाएगा। ठीक है, चलिए अजंता के चित्र बने कहाँ पर अगर बात करें तो अजंता के चित्र गुफा की दीवारों पर चित्रित है। ग्रिफिथ्स महोदय के अनुसार अजंता चित्रकला में फ्रेस्को और टेम्परा विधि का मिश्रित प्रयोग देखने को मिलता है, तथापि इसमें मुख्यतः फ्रेस्को तकनीक का ही प्रयोग चित्रण हेतु हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको याद रखना है, सबसे पहला क्वेश्चन जो यहाँ से बनता है कि अजंता के चित्र जो है वो कहाँ पर बने, छतों पर, दीवारों पर। तो आपको याद रखना है अजंता के चित्र जो है वो गुफा की दीवारों पर चित्रित है। ठीक है, अब बात करें अगर ग्रिफिथ्स महोदय की, तो इनके अनुसार ये मानते हैं कि जो अजंता चित्रकला है वहाँ पर फ्रेस्को और टेम्परा विधि का मिश्रित प्रयोग देखने को मिलता है। मगर अगर मुख्यतः अगर एक एक अगर आपसे पूछा जाए तो आपको याद रखना है यहाँ पर मुख्यतः जिसका प्रयोग किया गया है वो फ्रेस्को तकनीक है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अजंता की गुफाएं किस राज्य में स्थित हैं? आपको बताना है कि जो अजंता की गुफाएं हैं वो किस राज्य में स्थित हैं, मध्य प्रदेश में, महाराष्ट्र में, कर्नाटक में या फिर तमिलनाडु में। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा अजंता की गुफाएं जो हैं वो महाराष्ट्र में स्थित है। ठीक है, चलिए इसके बारे में जानेंगे। तो अजंता जो है वो महाराष्ट्र राज्य के औरंगाबाद जिले में स्थित है। ठीक है, अजंता कहाँ पर स्थित है? जो महाराष्ट्र राज्य है उसका औरंगाबाद जो जिला है वहाँ पर अजंता की गुफाएं स्थित है। ठीक है, अजंता तक पहुँचने के लिए जलगांव जिले से करदारपुर ग्राम से होकर जाना जाना पड़ता है। अजंता अगर आपको जाना है तो उसके लिए जो जलगांव जिला है उससे करदारपुर ग्राम से होकर आपको जाना पड़ता है। यहीं पर अजंता से दो मील की दूरी पर अजिष्ठा अजिष्ठा नामक ग्राम है। ठीक है, और जिसका मूल या शुद्ध उच्चारण अजिष्ठा है। इस ग्राम के नाम पर ही गुफाओं का नाम अजंता पड़ा है।
यानी इस गांव के नाम पर ही गुफाओं का नाम क्या पड़ा? अजंता पड़ता है। और अजंता की जो गुफाएं हैं वो सेंट्रल रेलवे के औरंगाबाद स्टेशन से लगभग 102 किलोमीटर की दूरी पर सतपुड़ा पहाड़ियों में स्थित है। चलिए अब यहाँ पर समझ लेते हैं। आपको सबसे पहला जो क्वेश्चन बनता है कि अजंता किस राज्य में स्थित है, ठीक है। अजंता की गुफाएं तो महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। अगर आपसे जिला पूछा जाए तो औरंगाबाद जिला हो जाएगा, ठीक है। अगर आपको अजंता तक पहुंचना है तो उसके लिए आपको जलगांव जिले से कहाँ जाना है? करदारपुर ग्राम से होकर जाना पड़ता है, यानी जलगांव जिले से होते हुए और करदारपुर गांव से होते हुए जाना पड़ता है। और यहीं पर अजंता से दो मील की दूरी पर क्या है, एक अजिष्ठा नामक ग्राम है, यानी एक गांव है अजिष्ठा नामक, अजंता से दो मील की दूरी पर, जिसका मूल या शुद्ध उच्चारण अगर बात करें तो क्या है? अजिष्ठा है, ठीक है। इस गांव के नाम पर ही अजंता की जो गुफाएं हैं उसका नाम क्या पड़ा है? अजंता पड़ा है, यानी अजिष्ठा के नाम पर अजंता यहाँ पर पड़ा है इस गांव का, इस गुफ, इन गुफाओं का नाम, ठीक। अजंता की जो गुफाएं हैं वो सेंट्रल रेलवे के औरंगाबाद स्टेशन से अगर बात करें तो लगभग 102 किलोमीटर की दूरी पर सतपुड़ा की पहाड़ियों में स्थित है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। महात्मा बुद्ध के पूर्व जन्मों की काल्पनिक कथाएं किससे संबंधित हैं? आपको बताना है कि जो महात्मा बुद्ध हैं उनके जो पूर्व जन्मों की काल्पनिक कथाएं हैं वे किससे संबंधित हैं? पंचतंत्र, जातक कथाएं, हितोपदेश या इनमें से कोई नहीं। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा जातक कथाएं, ठीक है। क्या हो जाएगा? जातक कथाएं। चलिए इसके बारे में जान लेंगे थोड़ा। तो महात्मा बुद्ध के पूर्व जन्मों की जो कथाएं होती हैं वो क्या कहा जाता है उनको? जातक कथा के नाम से जाना जाता है। अगर हम बात करें महात्मा बुद्ध के जन्म की तो पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? तो कपिलवस्तु के समीप लुम्बिनी वन में हुआ था। कहाँ पर? कपिलवस्तु के पास लुम्बिनी वन में इनका जन्म हुआ था। इनके जो पिता हैं उनका नाम शुद्धोधन और माता का जो नाम है वो महामाया था, ठीक है। तो आपको चलो यहाँ पे याद रखनी है चीज़ें क्या, कि महात्मा बुद्ध के पूर्व जन्मों की कथाओं को क्या कहा जाता है? जातक कथा कहा जाता है, ठीक है। और जो वो गौतम बुद्ध का जन्म है वो पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था। कहाँ पर हुआ था? तो कपिलवस्तु के पास में लुम्बिनी वन में हुआ था। इनके पिता का नाम शुद्धोधन था और माता का नाम क्या था? महामाया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अजंता की जो गुफाएं हैं उनकी खोज कब हुई थी? उन्नीस सौ तीन में, अठारह सौ उन्नीस में, अठारह सौ तीन में या फिर अठारह सौ तिरसठ में? तो आप जानते हैं अजंता की गुफाओं की खोज कब हुई थी? अठारह सौ उन्नीस में, ठीक है। कब हुई थी? अठारह सौ उन्नीस में। चलिए, अजंता की गुफाएं कहाँ पर स्थित हैं? तो महाराष्ट्र राज्य में स्थित है। यहाँ पर कुल तीस गुफाएं स्थित है। ये बौद्ध धर्म से संबंधित है और इन गुफाओं की जो खोज है वो अठारह सौ उन्नीस में हुई थी और इन गुफाओं का जो निर्माण है वो अधिकांशतः गुप्त काल में करवाया गया था। चलिए, तो यहाँ पर आपको पता है कि महाराष्ट्र राज्य में स्थित है अजंता की गुफाएं। यहाँ पर कुल तीस गुफाएं हैं। और अगर हम बात करें, यहाँ पर आपसे एक क्वेश्चन बनता है कि अजंता की गुफाएं किस धर्म से संबंधित है, तो आपको याद रखना है किस धर्म से, बौद्ध धर्म से संबंधित है।
इन गुफाओं की जो खोज है वो कब हुई है? तो 1819 में हुई है, ठीक है। इन गुफाओं का जो निर्माण है वो कब हुआ है? अधिकांशतः अगर इसके निर्माण की बात करें तो वो करवाया गया है गुप्त काल में। किसमें? गुप्त काल में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अजंता के भित्ति चित्र किस धर्म से संबंधित हैं? जैन धर्म से, हिंदू धर्म से, मुस्लिम धर्म से या फिर बौद्ध धर्म से? तो आप जानते हैं अजंता में किस धर्म के संबंधित चित्र बने हैं? बौद्ध धर्म से। तो वहाँ पर जो भित्ति चित्र बने होंगे वो किस किससे संबंधित होंगे? बौद्ध धर्म से। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा बौद्ध धर्म, ठीक है। चलिए, जातक शब्द का उपयोग हुआ है, आपको बताना है जो जातक शब्द है उसका उपयोग किस लिए हुआ है? बुद्ध की यात्राओं के लिए, बुद्ध के उपदेशों के लिए, बुद्ध के पूर्व जन्म के लिए या फिर बुद्ध के बाल्यकाल के लिए। तो आप जानते हैं कि जो बुद्ध के पूर्व जन्म की कहानियाँ हैं उनको ही क्या कहा जाता है? जातक कथाएं कहा जाता है, ठीक है। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बुद्ध के पूर्व जन्म के लिए। चलिए अब इसके बारे में थोड़ा जानेंगे। तो अजंता की गुफाओं का जो संबंध है वो किससे माना जाता है? बौद्ध धर्म से संबंधित है। यहाँ पर अधिकांश जो जातक कथाएं हैं उनका जो चित्रांकन है वो किया गया है। जातक कथाओं में बुद्ध के पूर्व जन्मों का चित्रांकन किया गया, क्योंकि जातक का अर्थ होता है बुद्ध के पूर्व जन्म से, ठीक है। तो अजंता की जो गुफाएं हैं वो किस धर्म से संबंधित हैं? बौद्ध धर्म से संबंधित हैं। और यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा जातक कथाओं का चित्रांकन किया गया है। जातक कथाएं होती क्या हैं? तो वो वह वह बुद्ध के पूर्व जन्मों का चित्रांकन होता है जातक कथाओं में, ठीक है। जातक का अर्थ होता क्या है? बुद्ध के पूर्व जन्म से होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। भिक्षुक बुद्ध का जो चित्र है वो किस गुफा में चित्रित है? आपको बताना है कि जो भिक्षुक बुद्ध का चित्र है वो किस गुफा में चित्रित है? एलोरा की गुफाओं में, अजंता की गुफाओं में, बाघ की गुफाओं में या फिर एलिफेंटा की गुफाओं में? तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा अजंता की गुफाओं में। कहाँ पर? अजंता की गुफाओं में भिक्षुक बुद्ध का जो चित्र है वो चित्रित किया गया है। चलिए इसके बारे में आप जानेंगे। तो अजंता की जो गुफाएं हैं वो कहाँ पर स्थित है? महाराष्ट्र में स्थित है। अजंता में कुल कितनी गुफाएं हैं? तो आपको याद रखना है कुल तीस गुफाएं हैं, ठीक है। अजंता की गुफा संख्या जो सत्रह है उसमें सबसे अधिक चित्र हमें प्राप्त हुए हैं, ठीक है। गुफा संख्या सत्रह में सबसे अधिक चित्र प्राप्त हुए हैं और गुफा संख्या सत्रह में ही भिक्षुक बुद्ध का चित्र स्थित है। तो याद रखना है कि भिक्षुक बुद्ध का चित्र किसमें स्थित है? गुफा संख्या सत्रह में, ठीक है। और इसमें ही, इसी गुफा में सबसे अधिक चित्र प्राप्त हुए हैं, ठीक है। और आप जानते हैं अजंता में कुल कितनी? तीस गुफाएं हैं और कितने प्रकार की? दो प्रकार की गुफाएं हैं। कौन कौन सी? चैत्य गुफाएं और विहार गुफाएं। चलिए, अजंता की गुफा संख्या एक का निर्माण काल क्या है आपको बताना है। चौथी शताब्दी, सातवीं शताब्दी, छठवीं शताब्दी या फिर आठवीं शताब्दी। तो अजंता की जो गुफा संख्या एक है उसका निर्माण काल माना जाता है छठी शताब्दी, छठवीं शताब्दी माना जाता है। चलिए इसके बारे में अब थोड़ा जानेंगे। तो अजंता की गुफाएं महाराष्ट्र में स्थित हैं। यहाँ पर कुल तीस गुफाएं हैं, ठीक है। आप जानते हैं इनका। अब चलिए यहाँ के निर्माण की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो अजंता की जो गुफाएं हैं उनका निर्माण जो माना जाता है 200 ईसा पूर्व से लेकर 7वीं शताब्दी के मध्य माना जाता है। यानी अजंता की जितनी गुफाएं हैं उनका निर्माण कब से कब तक कराया गया है? 200 ईसा पूर्व से 7वीं शताब्दी के मध्य कराया गया है। यहाँ की अगर सबसे प्राचीन गुफा की बात करें तो 12वीं शताब्दी की मानी जाती है। यहाँ की जो सबसे प्राचीन गुफा है वो कब की मानी जाती है? 12वीं शताब्दी की मानी जाती है। जबकि गुफा संख्या 1 का जो निर्माण है वो गुप्त शासकों ने 6वीं शताब्दी में करवाया था। कब करवाया था? जो गुफा संख्या 1 है उसका निर्माण गुप्त शासकों ने करवाया था और 6वीं शताब्दी में करवाया था। अजंता में क्यूरेट की नियुक्ति हुई थी। आपको बताना है कि जो अजंता में क्यूरेट है उसकी नियुक्ति कब हुई थी? 1908 में, 1953 में, 1824 में या फिर 1819 में। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा 1908 में। यानी अजंता में क्यूरेट की नियुक्ति हुई थी 1908 में। अजंता के चित्रकारों ने पीला रंग बनाया था। आपको बताना है कि जो अजंता के चित्रकार थे उन्होंने पीला रंग किससे बनाया था? वनस्पति से, खनिज पदार्थों से, सखिया से या फिर इन सभी को मिलाकर। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा सखिया से इन्होंने क्या किया था? पीला रंग बनाया था। चलिए इसके बारे में अगर हम बात करें तो अजंता की गुफा में फ्रेस्को ब्रूनो चित्रण विधि टेम्परा माध्यम में चित्रों की रचना की गई है। तो मैंने अभी आपको बताया था कि अजंता के जो चित्र हैं उनमें फ्रेस्को ब्रूनो चित्रण किया गया और टेम्परा माध्यम से चित्रों की रचना की गई है। मगर अगर हम बात करें, अगर आपसे मुख्यतः एक पूछा जाएगा तो आपको याद रखना है फ्रेस्को ब्रूनो चित्रण विधि से, ठीक है। जिनमें अधिकांशतः लाल रंग का प्रयोग किया गया है। सबसे ज़्यादा किसका? लाल रंग का या फिर गेरुआ रंग का प्रयोग किया गया कह सकते हैं, परंतु कहीं कहीं पीला रंग का प्रयोग किया गया है और ये पीला रंग जो है वो सखिया के चूर्ण से बनाया गया है, ठीक है। अजंता में कितने प्रकार की रेखा शैली का प्रयोग किया गया है? 2, 20, 22 या फिर 21। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा अजंता में 20 प्रकार की रेखा शैली का प्रयोग किया गया है। चलिए, भारत में प्रचलित भारत में प्रचलित सबसे प्राचीन कला शैली अजंता कला शैली मानी जाती है। यानी भारत में जो सबसे प्राचीन कला शैली है वो कौन सी मानी जाती है? अजंता कला शैली मानी जाती है। जो किस धर्म से संबंधित है? तो आपको याद रखना है बौद्ध धर्म से संबंधित है। अजंता में लगभग 20 प्रकार की रेखा शैली का प्रयोग करके फ्रेस्को ब्रूनो चित्रण पद्धति में चित्रों का निर्माण किया गया और 20 प्रकार की रेखा शैली का प्रयोग किया गया और उन सभी का प्रयोग करके फ्रेस्को ब्रूनो चित्रण पद्धति में चित्रों का निर्माण किया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अजंता के चित्र निर्मित हैं। आपको बताना है कि जो अजंता के चित्र हैं वो किस पर निर्मित है? कांच पर, जमीन पर, कैनवास पर या फिर भित्ति पर। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा भित्ति पर। किस पर? आपने देखा था कि अजंता के चित्र किस पर निर्मित है? दीवारों पर बनाए गए हैं, ठीक है। चलिए इसके बारे में अगर हम बात करें तो अजंता की गुफाओं का जो निर्माण है वह 200 ईसा पूर्व से 700 ईस्वी के मध्य कराया गया है। ठीक है, इन गुफाओं का जो निर्माण है ज़्यादातर गुप्त काल में करवाया गया है। इन गुफाओं के निर्माण का जो, इन गुफाओं में चित्रों का जो निर्माण है वो गीली भित्तियों पर करवाया गया है और जो बौद्ध धर्म से संबंधित है। तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि जो अगर अजंता की गुफाओं का निर्माण का जो समय है वो 200 ईसा पूर्व से 700 ईस्वी के मध्य माना जाता है। और इन सभी गुफाओं का यानी ज़्यादातर जो गुफाएं हैं वो कब बनवाई गई हैं? गुप्त काल में बनवाई गई हैं। इन गुफाओं में चित्रों का जो निर्माण है वो गीली भित्तियों पर करवाया जाता था और जो बौद्ध धर्म से संबंधित थी। अजंता में कितनी प्रकार की गुफाएं हैं आपको ये बताना है, दो, तीन, चार या फिर उनतीस। तो अजंता में आप जानते हैं कितनी प्रकार की गुफाएं हैं, दो प्रकार की गुफाएं हैं। चलिए कौन कौन सी है वो देख लेते हैं। तो यहाँ पर अगर बात करें तो अजंता में आपको याद रखना है कुल तीस गुफाएं हैं। कितनी अगर टोटल अगर पूछी जाएंगी तो कुल कितनी गुफाएं हैं, तीस गुफाएं हैं। और इन गुफाओं का जो निर्माण है वो दो प्रकार से किया गया है, एक है चैत्य गुफाएं, दूसरी है विहार गुफाएं। अब ये चैत्य गुफाएं हैं क्या, ठीक है, तो अगर हम बात करें तो यहाँ पर चैत्य गुफाओं का जो निर्माण है यानी अजंता में चैत्य गुफाओं का जो निर्माण है वो किस लिए कराया गया, बौद्ध भिक्षुओं के पूजा अर्चना के लिए कराया गया था। जबकि विहार गुफाओं की अगर बात करें तो इनका निर्माण कराया गया था भिक्षुओं के निवास के लिए। तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि जो अजंता की गुफाएं हैं कुल कितनी हैं, तीस गुफाएं हैं, जिसमें इन गुफाओं का जो निर्माण है वो दो प्रकार से किया गया है। ठीक है, यहाँ पर दो प्रकार की गुफाएं हैं, कौन कौन सी, चैत्य गुफाएं और विहार गुफाएं। चैत्य गुफाएं है क्या, तो ये बौद्ध भिक्षुओं के जो पूजा अर्चना के लिए इन गुफाओं का निर्माण कराया गया था। ये आपको याद रखना है और क्वेश्चन भी पूछा जाता है यहाँ से। और विहार गुफाओं की अगर बात करें तो ये क्या होती हैं, भिक्षुओं के लिए निवास के लिए इन गुफाओं का निर्माण कराया गया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। अजंता गुफाओं की भित्ति चित्रों की अनुकृतियां जो हैं वो सर्वप्रथम किस अंग्रेज चित्रकार द्वारा बनाई गई थी? रॉबर्ट गिल के द्वारा, फर्ग्यूसन के द्वारा, ग्रिफिथ्स के द्वारा या फिर जेरिको के द्वारा। तो हमारा राइट आंसर हो जाएगा किसके द्वारा, रॉबर्ट गिल के द्वारा अजंता गुफाओं की भित्ति चित्रों की अनुकृतियां सबसे पहले बनवाई गई थी। ठीक है, तो ये हो गए आज के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस। I hope आपको आज के क्वेश्चंस अच्छे लगे होंगे। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.